इसबार होली पर चंद्र ग्रहन का साया में हमारे खास शो में आप सबी का बोहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ में मन दिट और इस बार होली कितनी जादा खास रहने वाली है इस बार होली पर 100 साल बात पड़ रहा है चंदर गहन इसका आपके जीवन पर क्या असर होगा इस बार होली का पूजा कैसे की जाए ताकि चदर गहन का कोई भी असर ना हो और साथी इस बार होली पर ऐसे कौन से संयोग बन रहे हैं जो की आपको माला माल कर सकते हैं इन तमाम सवालों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ में स्टूडियो में मौजूद है जोतिशा चारे पूजा भातिया जी और साथी जोतिशा चारे राकेश चत्रुवेदी जी आप दोनों का बहुत स्वागत है सबसे पहले पूजा जी सवाल मेरा आपी से बहुती सुंदर प्रशन किया है आपने कि 100 साल बाद ये सयोग पढ़ रहा है कि होली पर चंद्र ग्रहन का साया है इसे बहुत से लोगों के मन में बहुत से संचय है कि ये चंद्र ग्रहन है साथी पावन पर वो होली का है तो कहीं कोई विग्ण ना आ जाए कहीं कोई टेंशन ना हो जाए कहीं कुछ खराब चीज ना हो जाए लेकिन मैं इसमें आप सभी को यह बताना चाहती हूं कि चंद्रग्रहन जो है भारत में बिल्कुल भी विजिबल नहीं है 25 मार्च को सुबह 10 बच कर 23 मिनट से लेके चंद्रग्रहन की जो हमारा टाइम लाइन है यह रहने वाली है और यही मेंट टाइम होता है जब सब होली भी खेलते है तो घबने की जरुद नहीं है क्यूंकि चंद्रग्रहन इंडिया में विजिबल नहीं है मेली वह अमेरिका स्विच्जरलर्न जर्मणी जैसे कंट्री दो आपको घबराने की जुरुत नहीं है इसका सूतक भी माने नहीं है आप निश्चिन्थ होकर होली खेल सकते हैं इस इन बहुत शुब सयोग भी विद्धी योग तो बहुत ही शुब सयोग हैं अपने त्योहार को आप इंजॉइ कीजिए और चंद्रग्रहन के लिए बिल् तो ऐसे में क्या उपाए लोगों के लिए ताकि उनको धन की हानी ना हो देखे सबसे पहले आपको होली की सुभकामना है आप सभी दर्शकों को चंद्रगहन को ही नहीं इस होली और होलाश्टक के दिनों को भी धन हानि से जोड़ कर देखा जाता है क्यों इसका एक छोटा सा सूच में कारण भी बता दूँ जिससे भ्रहम भी दूर हो जाए इन होलाश्टक के दिनों में कहते हैं कि भक्त प्रहलाद को सब्शादा प्रतारना दी गई थी तो भगवान श्रीहर विष्णू इस समय पीडित रहते हैं इसलिए सुभकर्म नहीं होते हैं और जब भगव जो है केतू से पीडित रहेगा और साथी साथ एक विशेश ध्यान देना है सूर्य राहू के साथ पीडित है और चंद्रमा चलित लक्षमी का भी कारक है तो इस बार होली जो है वद्धनहान इसे जोड कर भी देखी जाएगी अकास्मिक धनहान इस्वास्त पीड़ा मानसि स्रीहर विश्णू और भगमान शिव याने की रूद्र देवता स्वयम प्रशन्न होंगे और हम सभी को हर प्रकार की कष्ट और पीड़ा से मुक्ति प्रदान करेंगे तो आपने जाना कि कैसे महादेव को आप प्रसन कर सकते हैं पूली के तिवहार पर पूजा जी आपके पास में मैं आऊंगी ऐसे में लोगों के मन में बहुत सारे सवाल होते हैं पूजा पाठ को लेकर आप चंद्र ग्रहन पी पढ़ रहा है तो क्या कोई खास पूजा पाठ की जाए और आप कौन से मंत्र बताएंगे हमारे दर्शकों को देखे चंद्र ग्रहन तो पढ़ी रहा है तो चंद्र ग्रहन का समय होता है वो मंत्र सिद्धी का समय होता है इस समय यदि आप कोई भी मंत्र जिस भी आप इश्ट देवता को मानते हैं उनके मंत्रों का यदि आप उचारन करेंगे तो वो मंत्र कहते हैं कि सिद्ध हो जाता ह एस मंत्र का 1000 गुणा फल आपको मिलता है। अगर आपको कोई मंत्र नहीं आता है, तो आप सिरफ ओम नमस्षिवाय की चांटिंग कर सकते हैं। क्योंकि चंद्रमा केतु के साथ है, चंद्रमा मन्सो जातिक, चंद्रमा मन का चारक होता है। तो ऐसे में जिन लोगों का चंद्रमा कुंडली में पीडित है तो उन लोगों को थोड़ से मेंटल टेंशन और इंग्जाइटी और स्ट्रेस लेवल उनके हाई हो सकते हैं तो आप ओम नमर्शिवाय की चांटिंग कर सकते हैं आप श्री सूक्त का पाट कर सकते हैं आप भगवान विश्नु का जाब कर सकते हैं विश्नु सहस्तरनाम का जाब कर सकते हैं अगर आपको बार बार हेल्थ इशूज आ रहे हैं तो आप महामृत्यून जय मंत्र का जाब कर सकते हैं साथ ही अपने इष्ट देफता का आपका जो मूल मंत्र है उसका भी जाब कर सकते हैं किसी भी तरह का जाब कीजे आपको मंत्र सिद्धी का ये समय बहुत ही शुब होता है और आपको हर मंत्र का हजार गुनाफल मलता है और राकेश जी आपके पास में मैं आऊंगी चंद्रमा मन का स्वामी माना जाता है और होली को प्रेम और अच्छे संबंधू का त्योखार माना जाता है अब ऐसे में चंद्र गहन के लिहाज से रिष्टो को और भी जादा बहतर बनाया जा सके उसके लिए क्या उपाए होंगे अगर आज आपके जीवन में किसी भी प्रकार से प्रेम संबंधों में पीडा मिल रही है आपके बैवाहिक संबंधों में दिक्कते आ रही है या किसी भी तरीके से तो एक साधारा नुपाय है स्रीहर विष्णू का प्रेम का रूप है भगवान स्री कृष्ने और क्या करना ह आपको एक मंत्र का जाब करना है उनको लाल या पीला गुलाल लगाते हैं इसम प्र का मानशिक जाब करते हुए तो आपके जीवन से हर प्रकार की पीडा दूर हो जाएगे तो आपने जाना कि कैसे रिष्टों को आप और जारा अच्छा बना सकते हैं अब पुजा जी मेरा सवाल आपसे है कि होली पर चंदरग्रहन है अखर क्या बाते ऐसी है जो की ध्यान रखने की ज़रूरत है और कौन से काम ऐसे होते हैं जो कि होली पर नहीं करने चाहिए तो ऐसे में क्या होता है कि बहुत जादा negativity हो जाती है तो ऐसे में जो लेडीज हैं अपने बाल खुले बिलकुल भी ना छोड़े बाल बांद के रखें क्योंकि नेगिटिव अनरजी बहुत जादा हो जाती है होली के आसपास के दिनों में यदि आपको कोई कुछ खिलाता है जैसे लॉंग या इलाइची या कोई सफेद मिठाई तो किसी के भी हाथ से कुछ भी खाना वॉइड कीजिया और होली के आसपास के दिनों में आप हो सके तो घर में सुक शान्ती बना के रखिए कला है तो इस तीज़ का आपको बेहत जादा ख्याल रखने की जरुवत है साथ ही चंद्रग्रहन है तो चंद्रग्रहन के बाद आप दानपुन्य अवश्य करें आपके घर में यदि कोई कुछ मांगने आता है तो उसे खाली हाथ बिल्कुल ना जाने दे उसको कुछ ना कुछ दे गहन भी है तो इस बार होली का देहन पर वो कौन से खास उपाय है जो कि लोगों को करने चाहिए यहां पर भगवान श्रीहर विश्णू का एक जो है वह अचूक मंत्र है ओम स्रीहर मरकट मरकट मरकटाए श्वाहा इस मंत्र का जाप जहां भी घर का मंदिर हो वहां पर प् गुलाल अर्पित करें और साथी साथ घर के बाहर किसी कच्चे बरतन में कच्चे बरतन में ले जा करके दक्षण दिशा में घर के बाहर आप प्रेति या पित्रों को भी रंगों का यानि कि गुलाल रखने का विधान है सास्त्र में तो यह जरूर करिए किसी भी तरीके की पूजा जी आपके पास में आऊंगी कहते हैं कि ग्रहन में पूजा नहीं की जाती है अब लोगों के मन में सवाल होगा कि होली का देहन पर पूजा आखिर कैसे की जाए और साथी शुब मुहरत क्या होगा होली के मुहरत की जहां तक बात है तो होली का जो पावन परफ है वो फागुन मास के शुकल पक्ष की पूर्णिमा तिथी को मनाया जाता है और फागुन मास के शुकल पक्ष की पूर्णिमा तिथी इसबर 24 मास को सुबह 9 बच कर 54 मिनट पे लग रही है और वो रहेगी 25 मास क दोपहर के 12 बचकर 29 मिनट तक लेकिन साथ ही यहां पे हमारे भद्रा का भी साया 24 मार्च को 9.05 से शुरू है और वो रात के 11 बचकर 12 मिनट तक रहने वाला है तो इस बर होली का दहन जो है रात को 11 बचकर 13 मिनट से लेकर रात को 12 बचकर 27 मिनट तक ही हो पाएगा तो ये शु सबसे पहले तो नहाध होकर आप स्वच रहें और उसके बाद पूरब की तरफ आप अपना मूह उपकर आप अपनी होली का जो है वो सजाहें आप गोबर से प्रहलाद की मूर्ती और होली का की मूर्ती बनाएं आप और विधिवत पूजा करें साथ ही आप होली की अगनी जलती है तो आप उसकी परिक्रमा करते हुए आप अपनी मनिफेस्टेशन कीजे जो भी आपकी जिंदगी के कष्ट है आप होली की आग में आपकी जिंदगी के सारे कष्ट जो है वो दूर हो जाते हैं आपके जितने भी जिंदगी की परिशानिया छलकी से और अपनी टर्श कर सकते हैं और इसी तरीके से अप Folinkा nал拿ла को आपके पास में आऊंगे इसा मानना जाता है कि अगर स्वास्त से संभंदित कोई समत्या है तो भी आप demons पूजा करके उसे दूर कर सकते हैं, तो वो कौन सी ऐसी विधी होगी, क्या ऐसे उपाये हैं, ताकि अगर health related कुछ issues हैं लोगों को, तो उसे ठीक किया जाएं। और थोड़ा सा गंगा जल ले लिजेगा, और आप सांत मन से 11 बार इस मंत्र का जाब करिएगा। अगर अकाल मृत्यु की पीडा भी होगी, तो वह भी दूर होगी, और यह जो 11 लौंग, 11 इलाइची आपने लिया हुआ है, यह अगर होली का दहन के समय प्रयोग कर रहे हैं, तो उसी में आप डाल दीजिए, और अगर होली के दिन यानि 25 तारिक को आप इसको ले रहे हैं, यही 11 दिनों तक आप किसी प्रदार्त में, चाहे चाय में चाहे इसका चून बना करके, किसी न किसी प्रकार से प्रथम आहार में आप इसको लिजिए यानि की इसको खाइए, एक-एक करके, तो आपके जीवन से हर प्रकार की पीडा, स्वास्त पीडा हो, या मृत्यु भै और उनको जो है आपको प्रसाद अर्पन करना है प्रसाद किस चीज का बनाना या आपको खीर का भोग लगाना है यदि पति-पतनी मिलकर खीर का भोग लगाते हैं तो कहते हैं कि उनके दमपती जीवन में जितनी पी परिशानिया आ रही है वह हो जाएंगी अगर परिवार में बहुत जादा खट पट रहती है husband wife की नहीं बन रही है तो आपको क्या करना है आपको एक सूखा नारियल लेना है उसमें चीनी भणनी है और होली का दहन की परिक्रमा जब आप कर रहे होते हैं तो होली का दहन में वह सूखा नारियल चीनी से बहुत जादा खट पट हो रही है घर में कलेश हो रहा है तो आपके काम भी बहुत जादा टक रहे हैं तो ऐसे में आपको क्या करना है अपनी लंबाई का जितनी आपकी हाइट है उतनी हाइट का आपको एक लाल धागा लेना है उसको नारियल में लपेटना है और उसको हो हौली वाले दिन आपको क्या करना है शिवलिंग पर हल्दी की गाणठ हर्पित करनी जाप करनी तो भी आपकी विवा अगला सवाल राकेश्री मेरा आपके साथ मैं होलिका देहन की राक भी काफी जादा खास होती है उसको लेकर भी लोग कई तरह के उपाय करते हैं होलिका की राक से जुड़ा हुआ आप उपाय बताई ये ताकि जिसे लोगों को सौभागे की प्राफ्ति होती हैं प्रथम को लगाते हैं वह राक ही लगाते हैं तो अगर किसी बच्चे को देखें दो तरीके से इसका प्योग कर सकते हैं पहला तो प्रथम जो आप होली के उपलक्ष में कुछ लगाएं अपने चेहरे पर तिलक करें वह होलिका के राक से ही करें उससे क्या होगा कि आपके जीवन में किसी भी तरीके की नकरात्मक्ता है किसी भी तरीके की रुकावट आ रही है कारियों में रुकावट आ रही है ब प्रकार से दूसरा एक विधान है राख का होڑिका के राख का कि अगर हम हो लिका के राख से पहला तिलक करते हैं तो उस दिन किसी भी प्रकार का अगर अनिश्ट ्योग जैसे कि सूरीराहू की युती के साथ और बीज मंत्र लीजिएगा जो महामिरतुंजय का बीज मंत्र है ओम हों यूंस इस मंत्र से अगर तिलक करते हैं और सबसे पहले अपने बढ़ों को भी पडाम करके तिलक करिएगा और अपने माथे पर भी तिलक करिए या बच्चे के माथे पर अगर तिलक करते हैं मंत्र के साथ तो यह अम्रत संजीवनी योग का निर्मान करेगा और आपके जीवन में कभी भी किसी तरीके की कोई पीडा नहीं आ पाएगी तो राके शीरी यहाँ पर राहु का जिक्र क्या इसी से जुड़ा हुआ मिरागला सवाल है पूजा जी आपसे ऐसा माना जाता है कि चनी राखु केतू से संबंदिक कस्टों को दूर करने के लिए भी होली का दहन की पूजा की जाती है और इस बार चंदर ग्रहन भी है तो किस तरह से पूजा की जाए और क्या खास उपाए है आप होली का दहन वाले दिन आप जो है एक छोटी से काले कपड़े में कुछ का जाएगी और साथ ही जो होलिका की जो भस्म होती है यदि आप अपने दाहिने हाथ की पहली तीन उंगलियां लेकर उस भस्म को ऐसे अपने माथे पर त्रिपुंड बनाते हैं तो उससे भी कहा जाता है कि अगर कोई आप किसी ने कुछ किया कराया है जो नेगिटिविटी ह राहू कीतु का अफेक्ट है शरी का अफेक्ट है वो कम हो जाता है और आपके दुश्मन जो है वो आपको हराने में कभी भी काम्याब नहीं होते हैं और आप पर विज़े नहीं पापाएंगे राकिश ची अगला सवाल मेरा आप से है कई बार लोगों की जीवन में कुछ ऐसी परिशानिया होती है लाग कोशिश करने के बावजूद भी दूर नहीं होती है फिर वो उपाएं करते हैं लेकिन उन परिशानियों से चुटकारा नहीं मिल पाता इस बार होली का देहन और रात्र को भी आप यह प्रियोग कर सकते हैं क्या करना है आपको खीर बनानी है खीर बना करके मीठी खीर बनानी है और ले जाकर अगर हो उपलब्द तो उसमें केसर डालने नहीं तो जब खीर बन जाये पक जाये तो उसके बाद हलका सा उस पर हल्दी जो है वह डाल दीजि कि रखे कहीं एक आंत अगर पौधा मिल जाए तो ज्यादा अच्छा है और वहीं पर बैठ करके कुछ देर स्रीहर विश्णु के मंत्रों का नाम का चाहे हो है भगवान स्री राम के ही नाम का जाब करें या फिर ओम नमो भगवते वाशुदेवाय यह मंत्र बीज मंत्र करें पुजा जी राशियों को अगर चंदरग्रहन और होली से जोड़ कर देखे तो लोगों के मन में एक सवाल होता है कि उनकी राशी पर कैसा असर रहेगा तो क्या कुछ ऐसी भी राशिया है जिनको सावधान रहने की जरूरत है देखी जिस तरह से चंदरग्रहन है और चंद राशी के जातकों को भी थोड़ा साफधान रहने की जरूरत है क्योंकि यहां बेभी उनको थोड़ा सा फिनांचल इशूज आ सकते हैं लेकिन साथ ही उनको नई ऑपरचुनिटीज भी मिलती हुई नजर आ रही है सूर जो है इस बार वो भी राहू के साथ है तो जो सिंग मिथुन राशी वाले हैं उनको अपनी हेल्स का ध्यान रखने की बहुत जादा जरूरत है इसके अलावा अगर हम देखते हैं कि मेश राशी वालों के लिए समय मिला जुला रहने वाला है उनको मिक्स रिजल्स मिलेंगे चंद्रग्रहन के विरिशब राशी वालों के अट्रग्राशी में गरहन लग रहा है उनकी पदो निरती उनका प्रमोशन नके ट्रांष नक datो. शावल के चांसेश खोल रहा है उसी तरह किसे हम धनो राशी की बात करते हैं तो धनो राशी के लिए जो है ये शुब यात्राय का योग नजर आ रहा है साथी उनको नई इन्वेस्मेंट की ऑपरचुनिटीज भी मिलती नजर आ रही हैं मकर राशी की यदि हम बात करें तो म माकर राशी में जो लोग है उनको थोड़ा से अपने हेल्थ का ध्यान रखने की जरूत है और थोड़ी सी इन्वेस्मेंट में बहुत जादा जो है इनको कोई भी अगर फर्दर इन्वेस्मेंट करते हैं तो बहुत ध्यान से करने की जरूत है वही कुम राशी वालों के ल अपने हेल्थ का ध्यान रखने की जरुवत है अपनी आइस का स्पेशली बहुत जादा ध्यान रखें मीन राश्री वाले और साथ ही बड़े बुज़ुर्गों की सला से ही कोई भी काम करें और मेरा आखरी सवाल है राकेश जी आप से पूजा के दौरान में आखिर कौन से ऐसे काम है जो कि नहीं करने हैं हम बात कर ले होली का दहन की पूजा की या फिर रंग खेलने के दौरान कौन से ऐसे काम होते हैं जो कि आप लोगों को करने के लिए मना करेंगे देखें बहुत ही उत्तम प्रिश्ण है आज होली हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और छोटी छोटी बातों का हम ध्यान नहीं देते हैं जिसकी वजह से सर देखा गया है कि ऐसी सूचनाएं मिलती हैं कि कई परिवारों में खुशियों की जगए जो है वह एकदम से निरासा आ जात चोटी चोटी दुरगटनाएं किसी न किसी वजह से आ जाती हैं सबसे पहले तो प्रियास करना है कि नीले या गाढ़े रंगों का बहुत ज्यादा गाढ़े रंगों का प्रियोग इस बार आप लोग मत करेगा वैसे तो सामानतेह नहीं किया जाता है लेकिन विशेश रू रूप से दो चीजों की यहां पर पूजा का जिक्र हो रहा है पहला कि जो होली दहन की पूजा करते हैं पहली बात उन्हें विशेश रूप से ध्यान देना है जो भी होली दहन का होली का दहन की पूजन करेंगे उनको रात्री में सयन नहीं करना है जैसे कि पूजा जी ने आप जीवर में आने वाली बाधाओं को दूर कर सकते हैं और सौभागे का आशिरवात हासल कर सकते हैं। आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ में जुनने के लिए बहुत शुक्रिया, पुजा जी आपका बहुत शुक्रिया, राकेश जी आपका बहुत शुक्रिया, और हमारी खास पेश्ट्रेश में फिलाल इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए, निउस एटिये मे झाल